Hey guys, hi, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी बच्चों की या बड़ों की किसी की भी आप ladies बूट बना सकते हैं, बहुत इजी। तो मेथड कैसे मैं समझा देती हूँ आपको। जैसे कि ये आपका पैर है मान लीजिए, और आपको ऊपर टो जो है वहाँ से लेके नीचे पीछे की एड़ी तक को आपको माप लेना। अपना पैर इस तरह से आप तिरछा करके इस तरह से पूरा आपको ऊपर की उंगली से लेके पीछे एड़ी तक माप लेना है सीधा सीधा। तो मान लीजिए आपका जो भी माप आया, मैं यहाँ पे सिक्स लिख रही हूँ, एक रैंडमली नंबर लिख रही हूँ, आपका जो भी माप आया उसको ले करके उसमें वन प्लस हम कर देंगे। तो छः अगर आपका माप है तो सात कर लीजिए, सात है तो आठ कर लीजिएगा। ये हम लंबाई लेंगे और इसी तरह से इतना ही हम इसकी चौड़ाई भी ले लेंगे। जैसे सात है तो सात चौड़ाई, छः है तो छः चौड़ाई। इस तरह से आपको एक कागज़ पे इसको आपको बना लेना है। तो यहाँ पे मैंने स्क्वायर में निकाल लिया है, जो लंबाई और चौड़ाई सेम सेम। अब इसको आप कागज़ पे जब अपनी लंबाई और चौड़ाई किसी पे भी ले लीजिए तो इस तरह से उसको आप फोल्ड कर लीजिए। बीच से देखिए मैंने फोल्ड किया है और एक फोल्ड बीचों बीच से और कर दिया मैंने। ये चार फोल्ड हो गए हैं, आप देख सकते हो। बंद वाले भाग की तरफ हमें निशान लगाना है, खुला भाग मैंने इधर छोड़ रखा है। इस तरह से जब लंबाई और चौड़ाई निकाल लेंगे तो यहाँ से दो इंच लेंगे और दो इंच को हम यहाँ से निशान लगाएंगे। ये देखिए ये बीच वाला हाफ हो गया। पहले मैं हाफ कर लेती हूँ, हमें हाफ पर ही निशान लगाना है। तो जहाँ तक हाफ आया है वहाँ पे आप मार्क कर लीजिए। उसके बाद से दो इंच ले करके जो आपका माप है उसमें इस तरह से बीचों बीच में दो इंच खींच लेंगे और ऊपर की साइड में उस दो इंच पर पूरा निशान इस तरह से लगा देंगे। देखिए बहुत ही सिंपल निशान है। ये देखिए यहाँ पे आया माप। फोल्ड करेंगे, जो दो इंच का निशान लगाया है वहाँ से लेकर के इस तरह से कट करके ये पीस अलग कर देंगे। तो इस तरह से कुछ हमें एक ड्राफ्टिंग कर लेनी है पेपर के ऊपर पूरा। यहाँ पे गाइस मार्क करने के बाद मैंने ऊन लिया है, मैं इसी कलर का बूट बनाने वाली हूँ। तो ऊन लेना है, ऊन को करीब इस तरह से डबल कर लीजिए और डबल करके मैं टेप ले रही हूँ। टेप की हेल्प से मैं एक मेज़ के ऊपर इसको चिपका दे रही हूँ। आप चाहो तो कहीं पे इसको बांध भी सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए मैंने ऊन को चौदह बारी मैंने इसमें, सॉरी सोलह बारी मैंने इसमें लपेटा है, मतलब सोलह ये दोहरे हैं और इस तरह से अंदर डालेंगे। ये देखिए मैं क्लियर दिखाती हूँ, इस तरह से अंदर डालेंगे जो हमने ऊन लगा रखा है ऊपर की तरफ, और नीचे वाला लंबा वाला बीच में से निकालते हुए ऊन को इस तरह से देखिए कर लेना है और इसकी गांठ खींच के लगा देनी है। ये देखिए इस तरह से करना है हमें, इस तरह से ऊन को हमें सेट करना है। अब ऊन को सेट करने के बाद हम इसको सोलह है तो इसको हम तीन भाग में डिवाइड कर देंगे। और जिस तरह से हम एक चोटी बनाते हैं बाल की, हल्के हाथों से बिल्कुल बनानी है, बहुत टाइट टाइट चोटी नहीं बनानी है, बिल्कुल हल्के हाथों से चलाते हुए हम एक चोटी बना लेंगे। ये देखिए दस पंद्रह सेकंड में ये एक चोटी बन के रेडी हो जाएगी। अब आप अपनी लंबाई के हिसाब से चोटी को जितना आपने अपने पैर का साइज़ नापा था उस हिसाब से इस चोटी को आप उतना ही रखना है हमें। और जितना आपकी लंबाई है उस हिसाब से चोटी को रखने के बाद यहाँ से पकड़ के दो दो ऊन को आपस में कस के बांध देना है और दो तीन नॉट लगा लेनी है। ये देखिए, ये देखिए नॉट अच्छे से लग गई है। अब क्या करना है कि ये नीचे वाला जो ऊन है उसको वापस से सुई में डालेंगे, ऊपर की तरफ चोटी में डालेंगे और यहाँ से इसको कट कर देंगे ताकि नीचे का पार्ट एकदम क्लीन हो जाए। तो यहाँ पे गाइस ये देखिए मैंने चोटी ये वाली रेडी कर ली है। अब इसी तरीके की चोटियाँ आपको बगल में भी रेडी करनी है। तो यहाँ पे गाइस ये देखिए मैंने इस तरह से चोटियाँ बना ली हैं। अब ये कितनी चौड़ी है मैं आपको इस ड्राफ्टिंग के हिसाब से समझाऊंगी। अगर आपने ड्राफ्टिंग कर रखी है तो ये देखिए मैं बताती हूँ, उसी हिसाब से आप अपनी चोटियाँ बनाना स्टार्ट करें। तो ये जो चौड़ाई वाला पहला पार्ट है, ये देखिए यहाँ से लेके कट तक ये आपका पहला पार्ट है और उतनी ही चौड़ी आप चोटियाँ बनाएंगे। लंबाई तो आपने जो अपने पैर के हिसाब से निकाली है वो रहेगी, लेकिन चौड़ाई जो है यहाँ से जो कटिंग है उस हिसाब से रहेगी। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे चोटियाँ बना ली हैं और ये एक चोट मतलब एक जो मैंने इतनी चौड़ी जो रखी है वो सात चोटियाँ मेरी इसमें आई हैं। तो इसको इकट्ठा करके हम इस तरह से मैंने टेप निकाल दिया है और इसकी हम स्टिचिंग करेंगे। तो स्टिच कैसे करेंगे, जिधर से आपने बांधा है उधर से स्टिच नहीं करना है, उसको पलट के हम स्टिच करेंगे। तो यहाँ पे मैं धागा ले रही हूँ बिस्तर सिलने वाला, आप नॉर्मल कॉटन का धागा ले सकते हैं, ऊन का मत लीजिएगा, ये बहुत ज़्यादा मोटा हो जाएगा। नॉर्मल कॉटन का धागे से आप इस तरह से तिरछी तिरछी आप चाहे तो तीन तीन चोटियाँ एक साथ सिलें, देखिए जैसे मैं सिल रही हूँ, या फिर दो दो चोटियों का सेट बनाकर आप आपस में सिल दें। बेसिकली इन सभी को आपस में इस तरह से सिलाई करनी है और सिलाई भी ऐसी करनी है कि पीछे की तरफ हमें सिलाई दिखाई नहीं देनी चाहिए, इस तरह से सिलाई करनी है।
थोड़ा सिल लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरह से ये दिख रही हैं। ये देखिए, इधर से बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा है और सेम कलर का थ्रेड लीजिएगा तो बिल्कुल पता नहीं चलेगा। तो गाइज़ ये देखिए, ये मैंने चोटियाँ सिल ली हैं और मुश्किल से मुझे इसमें बनाने में दस मिनट लगे हैं सिलने में और चोटियाँ बनाने में। और आप करीब से देखिए, बिल्कुल नहीं लग रहा है कि ये हाथ का बना हुआ है, ये लग रहा है कि सिलाई मशीन का है, सॉरी बुनाई का है या फिर मशीन का है बुना हुआ। इस तरह से इसमें फिनिशिंग आई है। तो अब फिर से मैं टेप में लगा दूंगी इसको। अब हम आगे की चोटियाँ बनाएंगे। ये एक पार्ट हमारा रेडी हो गया है। तो जिस तरफ से सीधी तरफ से हमने लगाई थी उसी तरफ हमें टेप को फिर से लगा देना है। अब ये पार्ट रेडी हो गया जो नीचे आप देख रहे हो यहाँ से लेके यहाँ तक। अब दूसरा पार्ट हमें रेडी करना है। वो दूसरा पार्ट यहाँ से लेके यहाँ तक कट वाला पार्ट है। ये देखिए, यहाँ से लेके यहाँ तक ये दूसरा पार्ट है इसका। तो इसमें आप देख रहे हो, इसमें यहाँ से कटिंग है, यानी कि चोटियाँ छोटी लगेंगी इसमें। तो उसी हिसाब से देखिए ऐसे रखना है। इधर वाला पार्ट रेडी हो गया है। अब ऊपर का पार्ट हमें रेडी करना है, यहाँ से लेके यहाँ तक इतना। तो इतनी चोटियाँ हमें, इतनी लंबी चोटियाँ हमें बनानी है। तो जितना आपने ड्राफ्टिंग करके कटिंग करके रखी है उसी हिसाब से आप चोटियों की लेंथ रखिए यहाँ तक, और चौड़ाई भी इसी हिसाब से। तो ये देखिए मैंने फिर से इसी तरह से किया है। मैंने वहाँ से फिर से उसी में दूसरी चोटियाँ ज्वाइंट की हैं और उसको फिर मैंने आपस में स्टिच कर दिया है। ये इतना मेरा कटिंग वाला पार्ट आया है, मैं दिखाती हूँ आपको। ये पेपर था, ये इस तरह से आया है। ये देखिए कट वाला पार्ट इधर आ गया है। इसी तरह से छोटी चोटियाँ लगा के आपको ज्वाइन कर लेना है। इसमें भी मैंने सात चोटियाँ लगाई हैं, इधर भी मैंने सात चोटियाँ लगाई थी। अब लास्ट बचा ये वाला पार्ट। तो जिस तरह से हमने स्टार्टिंग किया था सात चोटियों का ये वाला, उसी तरह से हमें इधर भी सात चोटियाँ लगाकर उसको आपस में स्टिच कर देना है यहाँ तक, और उल्टे की तरफ से सिलाई लगा देनी है। ये देखिए उल्टी की तरफ से ये सिलाई है तो सब उल्टा ही लगाए लगाएंगे हम सिलाई, और इसको हम रेडी कर लेंगे इसी तरीके से। तो फिर से मैं टेपिंग करूँगी इसकी और इसमें मैं फिर से चोटियाँ लगाऊंगी। तो गाइज़ ये देखिए ये मैंने कंप्लीट कर लिया है। अब आपको समझ में आ रहा होगा कि किस तरह से मैंने कंप्लीट किया है। लास्ट में भी मैंने सात चोटियाँ इसमें बना करके स्टिच कर दी हैं आपस में। अब ये साइड वाला है, इसको हम आपस में बांध देंगे। जो हमने टेपिंग किया था धागे को बांध के इसको हम कट कर देंगे।
दूसरे साइड से भी इसी तरह से करेंगे, इसको भी आपस में हम काट के बांध लेंगे और पूरा धागा काट के अलग कर देंगे। यहाँ पे फिर से मैं धागा मैंने लिया है बिस्तर सिलने वाला, सेम कलर का धागा लगाना है। अब ये देखिए जो ऊपर से हमने जहाँ टेपिंग की थी वो वाला पार्ट है ये, यहाँ से लेके यहाँ तक हमें रनिंग स्टिच लगानी है। तो इस तरह से रनिंग स्टिच लगाना स्टार्ट करिए और ये हम इस तरह से लगा लेंगे। ये देखिए अब ये वाला धा-, एक साइड का धागा है और दूसरा वाला सुई का धागा, दोनों को पकड़ना है और अच्छे से इसको खींचना है ताकि ये सिकुड़ जाए पूरी तरह से। और ये हम उल्टी तरफ करेंगे जो भी कर रहे हैं सिलाई अंदर की तरफ। तो ये देखिए खींच लिया है मैंने, जितना पॉसिबल हो सका है उतना, इसीलिए यहाँ पे मजबूत धागा लगाइएगा। और तीन से चार नॉट हम इसमें लगा के छोटा पीस कट कर देंगे। ये देखिए अब थोड़ा फिंगर से देख लीजिए कि इसमें होल दिख रहा है कि नहीं। देखिए मेरा होल दिख रहा है अभी तक इसमें, तो इसको हम बंद करेंगे ऊपर ऊपर से, उनको पकड़ते हुए स्टिच कर देंगे दो तीन। ये देखिए अभी चेक करिए तो फिर से अब नहीं दिख रहा है, पलट के मैं देख लेती हूँ तो बिल्कुल फिनिशिंग आ चुकी है, आप देख रहे हो। तो इसको फिर से पलट देंगे वापस से। और अब क्या करना है, ये देखिए ये जो लंबाई वाला पार्ट है दोनों को पकड़ लेना है और पकड़ के यहाँ से स्टार्ट करना है सिलाई, पूरा ये लंबाई में सिलते हुए ये पीछे का यहाँ तक सिलना है। ठीक है, इस तरह से सिलाई कर लेनी है। मैं आपको एक बारी अभी पेपर पे बता दूंगी कि मैंने सिलाई कहाँ लगाई है ताकि आपको कंफर्म हो जाएगा। और जो भी सिलाई हम लगाएंगे वो ब्लैंकेट स्टिच लगाएंगे स्वेटर वाली। ये देखिए यहाँ तक सिल लिया मैंने। इसी तरह से सिलाई आप पूरी लगानी है हमें, पूरा यहाँ तक कर लेंगे, ये पीस नहीं करेंगे। तो ये देखिए लास्ट तक मैंने कर लिया यहाँ तक। इसका धागा मैं निकाल दे रही हूँ। ऐसे किया है मैंने, मैं दिखा दे रही हूँ कागज़ पे कि मैंने कैसे किया है। ये देखिए ये जो कटिंग वाला पार्ट है उधर मैंने सिलाई बिल्कुल नहीं की है और ये लंबाई वाले पार्ट में भी सिलाई नहीं की है। ये देखिए आगे है ये, ये जो कट किया था इसमें हमें सिलाई नहीं लगानी है। आगे से सिलाई लगाई है और ये पूरे साइड से सिलाई लगाई है मैंने, ये इसमें करना है। ये इतना करने के बाद इसको सीधा कर लेंगे हम।
सीधा करके चेक कर लेंगे तो आगे से बिल्कुल फिनिशिंग आ गई है और पीछे से भी बिल्कुल सही आ गया है और ये परफेक्ट साइज़ एकदम बन के रेडी हो गया है। shoes आप देख सकते हो कि बिल्कुल परफेक्टली ये shoes बन के रेडी हो गया है। जिनको भी गाइस बुनाई नहीं आती है, कोर्शिया नहीं आता है, बहुत इजी तरीके से अपने लिए, अपनी बेबी के लिए या घर में किसी के लिए भी ये Woolen shoes इस तरह से बना सकते हैं, किसी भी कलर का बना सकते हैं। मैंने यहाँ पेयर बना के रखा हुआ है और बहुत इजी ये वॉशेबल है। इसमें आप मल्टी तरीके से और भी डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। जैसे इस तरह के आपके पास अगर फ्लावर हैं तो वो फ्लावर इसमें ऐड कर सकते हैं आप। अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप छोटा सा बो बना के लगा सकते हैं या बटरफ्लाई वगैरह बना के लग सकते, लगा सकते हैं। मैं यहाँ पे आपको पर्ल से भी सजेस्ट करूँगी कि पर्ल भी बहुत अच्छा लगता है इसमें। तो ये हाफ पर्ल मेरे पास है, आप चाहो तो इस तरह से हाफ पर्ल लगा सकते हैं सेम कलर का या फिर डिफरेंट कलर का, इस तरीके से जो दिखने में बहुत ही प्यारा लगेगा। आप देख सकते हो। यहाँ मैं कुछ आइडियाज़ आपको बता दे रही हूँ। साथ ही साथ आप चाहो तो इस पर अलग कलर से कुछ भी बना सकते हैं, फ्लावर वगैरह ऊन से बना सकते हैं। और ये आप देख सकते हो कि बहुत ही अच्छा, बहुत ही प्यारी पीस बन के रेडी हुई है। और बिना अगर crochet के, बिना बिना बुनाई के अगर आपको ये बनाना है तो बहुत इजी तरीके से आप बना सकते हैं। सिंगल कलर में अगर आप चाहो तो सिंगल कलर में बना सकते हैं, मल्टी कलर में चाहो तो आप मल्टी कलर में बना सकते हैं। तो गाइज़ आई होप कि आपको आज वाला वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ एक बार like, subscribe, share and comment ज़रूर करिएगा। और आगे इस सीरीज़ में आपको यार्न हैक सीरीज़ में आपको और क्या पसंद है, क्या जानना चाहते हैं, क्या देखना चाहते हैं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा मुझे। Thanks for watching. Please subscribe, like, share and comment. Thank you. Bye.